नमस्कार, nagpur HULCHAL में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं Nagpur की विविध हलचल पर।
हाल ही में सीए रोड गांधीबाग कला सागर चित्रकला महाविद्यालय Nagpur में गणतंत्र दिवस के उपलक्ष्य में तिरंगा ध्वज फहराया गया। संचालक अध्यक्ष गोपाल पट्टम ने महात्मा गांधी जी की तस्वीर पर पुष्पमाला अर्पण कर दीप प्रज्वलित कर वरिष्ठ कांग्रेस नेता राजा चिलाटे के हस्ते तिरंगा ध्वज फहराया गया। इस अवसर पर नगर कांग्रेस कमेटी के उपाध्यक्ष रमन पैगवार, पूर्व नगर सेवक फिरोज खान, शमीम भादा, युवा कांग्रेस के उपाध्यक्ष वसीम खान, शहर संगठन सचिव अब्दुल नियाज, इश्ताक अंसारी, कांग्रेस कमेटी के महासचिव रवि गौर, मसानिया, वरिष्ठ समाज सेवक प्रेमलाल खोटे, नवरत्न जोशी, संध्या वर्मा, शिवकुमारी बाथो, राजेश पेंदाम, पूर्वा प्रमुख रूप से उपस्थित थे। आभार प्रदर्शन संस्था सचिव आनंदी पट्टम ने किया। कोराड़ी रोड स्थित ओमनगर के रहवासियों ने गणतंत्र दिवस के उपलक्ष्य में उत्साह के साथ ध्वजारोहण किया। इस समारोह में देशभक्ति के गीत पेश किए गए, साथ ही देश के महापुरुषों और वीर क्रांतिकारियों की गाथा सुनाई गई। समारोह में उपस्थित सभी को मिठाइयां बांटी गई। विकास नायक ने कार्यक्रम को संबोधित किया। आशीष नायक, छोटू गौर, जगदीश कुमार, पूनम नायक, आकांक्षा कहार, विधि कहार, अनमोल कहार ने कार्यक्रम के सफल आयोजन में अपना अहम योगदान दिया। अखिल कुणबी समाज भवन Nagpur में गणतंत्र दिवस के अवसर पर हर साल की तरह समाज के नेता और बहुजन विचार मंच के संस्थापक नरेंद्र जिचकार एवं अखिल कुणबी समाज के अध्यक्ष पुरुषोत्तम शहाणे की उपस्थिति में राष्ट्रीय ध्वज को सलामी दी गई। इस अवसर पर राष्ट्रपिता महात्मा गांधी तथा संत तुकडोजी महाराज तथा डॉक्टर पंजाबराव देशमुख की प्रतिमा पर माल्यार्पण किया गया। इस अवसर पर मुख्य रूप से सचिव माधव कड़ू, तिरले कुणबी समाज के सचिव सुरेश जिचकार, पूर्व पार्षद सुरेश डवरे, बबनराव गांजरे, संयुक्त सचिव प्रहलाद पडोले, बाला शिंगाने, रविकांत साबले, रमेश देउलकर, विनायक ठाकरे, देवराव डेहनकर, विनायकराव पांगुल, रामराव कडू, अशोक निखाड़े, नितेश कडू, माधवराव इंगले, नाना मुतटकुरे, सुधीर शहाणे, राजू राउत, राजू वाघ, प्रमोद इंगले, अशोक ढवले, किशोर पाटिल, अरुण मोरे सहित समाज के अन्य गणमान्य व्यक्ति उपस्थित थे। महिला समाज सेवा समिति Nagpur मंडल मध्य रेल द्वारा संचालित बालक मंदिर स्कूल अजनी में तिहत्तरवें गणतंत्र दिवस के अवसर पर मुख्य अतिथि रुचा खरे, मंडल रेल प्रबंधक एवं अध्यक्षा महिला समाज सेवा समिति के हस्ते झंडा फहराया गया।
महिला समाज सेवा समिति Nagpur द्वारा गणतंत्र दिवस के अवसर पर रेलवे अस्पताल Nagpur में मरीजों को बिस्किट और नैपकिन वितरित किए गए। इस अवसर पर मध्य रेल मुख्य इंजीनियर राजीव श्रीवास्तव, अपर मंडल रेल प्रबंधक तकनीकी जय सिंह, अपर मंडल रेल प्रबंधक प्रशासन पीएस खैरकर, महिला समाज सेवा समिति की उपाध्यक्षा सुकेशनी खैरकर, सचिव मोनिका चिखले, कोषाध्यक्ष भाग्यश्री कदम, स्कूल इंचार्ज नुपुर त्रिपाठी पांडे और मंडल के अधिकारी गण मुख्याध्यापिका सुशीला सोलंकी, शिक्षक और कर्मचारी गण उपस्थित थे। पालीवाल सेवा मंडल के प्रांगण में हर साल की तरह इस साल भी सेवा मंडल के अध्यक्ष वसंत पालीवाल की अध्यक्षता में मुख्य अतिथि सत्यनारायण पालीवाल के हाथों झंडा फहराया गया। इस अवसर पर गणमान्य सभासद गंजय से मंडल सचिव कृष्णा हरजाल, गोपाल धामट, बाबूलाल सोमेरी, शिवनारायण धामट, कमलेश हरजाल, पंडित खुशालीराम जगिया, पंडित बद्री प्रसाद, कौशल धामट, सुमित पालीवाल, उमेश पालीवाल, भूषण पालीवाल, अंकित हरजाल, अमृत धामटा, हर्षल इंगले, वनिता मानापुरे, नरेंद्र मिसाल, मनीष पटेल आदि उपस्थित थे। सावनेर स्थित अरविंद इंडो पब्लिक स्कूल में पूरे हर्षोल्लास से गणतंत्र दिवस मनाया गया। यह राष्ट्रीय पर्व प्रमुख अतिथि भाऊ साहेब भोगे की प्रमुख उपस्थिति में कोविड प्रोटोकॉल का पालन करते हुए मनाया गया। स्कूल के प्राचार्य राजेंद्र मिश्र ने प्रमुख अतिथि भाऊ साहेब भोगे को पुष्पगुच्छ देकर अभिनंदन किया। भाऊ साहेब के हस्ते ध्वजारोहण हुआ। इस अवसर पर प्राचार्य सहित मात्र 11 स्टाफ उपस्थित थे। सभी विद्यार्थी इस गणतंत्र दिवस कार्यक्रम में ऑनलाइन माध्यम से जुड़े। कक्षा दसवीं के छात्र उज्जवल बारापात्रे, जानवी बेरड ने भाषण दिया। ईशा मालापुरे ने कविताएं सुनाई। समृद्धि मंगल ने भाषण दिया और भार्गवी दुरुक्कर ने देशभक्ति पर आधारित गीतों पर नृत्य प्रस्तुत किए। कुछ विद्यार्थियों ने सुंदर संदेश वाले पोस्टर बनाए। अंकिता बागड़े, संजना बेलेकर एवं मनस्वी बेरड ने भी नृत्य किया। ड्राइंग और पेंटिंग साझा करने वाले विद्यार्थियों ने सृजनात्मक तरीके से गणतंत्र दिवस पर देशभक्ति के संदेश दिए। स्कूल के प्राचार्य ने अपने संबोधन में कहा कि विद्यार्थियों के सर्वांगीण विकास के लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए हम सभी शिक्षकों ने अपनी सेवाएं कुशलतापूर्वक प्रदान करनी चाहिए। मंच संचालन वंदना बारापात्रे ने किया। अरविंद बुरुलेवार ने मान्यवरों का आभार माना। संस्था अध्यक्ष एवं पूर्व विधायक डॉक्टर आशीष देशमुख ने सभी को गणतंत्र दिवस की शुभकामनाएं दी। महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय वर्धा के सर्वज्ञ श्री चक्रधर स्वामी मराठी भाषा तथा तत्वज्ञान अध्ययन केंद्र रिद्धपुर अमरावती पर केंद्र के प्रभारी तथा सहायक प्रोफेसर डॉक्टर राजेश लेहकपुरे द्वारा ध्वजारोहण किया गया। इस अवसर पर महात्मा गांधी के छायाचित्र पर माल्यार्पण किया गया। कार्यक्रम में गुरुकुल आश्रम तथा स्कूल के मुख्याध्यापक संजय कोहले, मुकबधिर स्कूल के मोहन खंडारे प्रमुखता से उपस्थित थे। समारोह में रिद्धपुर केंद्र पर सेवारत सहायक प्रोफेसर धर्मेंद्र शंभरकर, डॉक्टर सुषमा लोखंडे तथा शिक्षकेतर कर्मचारियों में सारंग विरुलकर, घनश्याम वाघमारे, मयूर देशमुख, प्रज्वल पंजाबी आदि प्रमुखता से उपस्थित थे।
जमीयतुल कुरैश ट्रस्ट कसाबपुरा की ओर से 26 जनवरी के अवसर पर कसाबपुरा चैरिटेबल दवाखाने के पास जमीयतुल कुरैश के अध्यक्ष हाजी मोहम्मद इजराइल कुरैशी के हाथों ध्वजारोहण किया गया। इस अवसर पर डॉक्टर आयशा पटेल, डॉक्टर सलाउद्दीन पटेल, दोस्तों समीना, हाजी अब्दुल कादिर कुरैशी, सचिव हाजी मोहम्मद जावेद इकबाल, उपाध्यक्ष हाजी अब्दुल जलील गुरु पटेल, निजामुद्दीन कुरैशी, सचिव गुलाम साबरी, अतिक कुरैशी, हाजी वसीम इकबाल, तनवीर कुरैशी, मोहम्मद फैजल, हाजी जुबैर कुरैशी, मुस्तकीम कुरैशी, मोहम्मद तौकीफ कुरैशी, अल्ताफ कुरैशी और अन्य गणमान्य नागरिक उपस्थित थे। मंच संचालन फजलुर रहमान कुरैशी ने किया। जमीयत उलमा जिला Nagpur की ओर से 26 जनवरी को सुबह 9 बजे बड़े पैमाने पर मदरसे के बच्चों और क्षेत्र के गणमान्य नागरिकों की उपस्थिति में ध्वजारोहण कार्यक्रम का आयोजन किया गया। बड़ी धूमधाम से जमीयत उलमा दफ्तर तकिया महबूब शाह ग्राउंड में गणतंत्र दिवस समारोह संपन्न हुआ। इस अवसर पर जमीयत उलमा के सदर हाफिज मसूद अहमद की प्रमुख उपस्थिति में पूर्व नगर सेवक सिराज अहमद के हाथों ध्वजारोहण किया गया। अवसर पर मदरसे के बच्चे व क्षेत्र के नागरिकों में मिठाइयां बांटी गई। इस मौके पर क्षेत्र के गणमान्य नागरिक और जमीयत उलमा Nagpur शहर के पदाधिकारीगण उपस्थित थे। हाल ही में टीम वेकोली ने गणतंत्र दिवस समारोह हर्षोल्लास और उत्साह से मनाया। कंपनी मुख्यालय में आयोजित कार्यक्रम में अध्यक्ष सह प्रबंध निदेशक मनोज कुमार ने परेड की सलामी ली। तिरंगा ध्वज फहराने के बाद उन्होंने कर्मचारियों को संबोधित किया। मनोज कुमार ने कर्मचारियों का आह्वान किया कि देश की ऊर्जा जरूरतों को पूरा करने के लिए कोयला उत्पादन और प्रेषण का लक्ष्य हमें हासिल करने हो गए, अतः तमाम कर्मचारी इसमें सहयोग करते हुए अपना पूरा प्रयास करें। कोयला उत्पादन की प्रक्रिया के दौरान सुरक्षा और कोयले की गुणवत्ता पर विशेष ध्यान दें। उन्होंने कहा कि टीम वेकोली ने अपने स्थापना काल से अब तक के एक वित्तीय वर्ष में सबसे अधिक 50.4 मिलियन टन कोयला प्रेषण किया, जो कि एक रिकॉर्ड है। सभी से कोरोना टीका लगवाने की अपील भी उन्होंने की। इस गणतंत्र दिवस समारोह में तकनीकी निदेशक अजीत कुमार चौधरी, सीवीओ अमित कुमार श्रीवास्तव, निदेशक जेपी द्विवेदी तथा संचालन समिति एवं कल्याण मंडल के सदस्यगण, तमाम विभागों के अध्यक्ष एवं वेकोली परिवार के सदस्य उपस्थित थे।
श्री दिगंबर जैन परवार मंदिर ट्रस्ट के तत्वावधान में महिला मंडल की ओर से नागरिकों की सुविधा के लिए इतवारी स्थित परवारपुरा त्यागी भवन में नागरिक सुविधा कैंप का आयोजन किया गया। इस शिविर का उद्घाटन मध्य Nagpur भाजपा अध्यक्ष किशोर पलांदुरकर के हाथों दीप प्रज्वलन से हुआ। कार्यक्रम की अध्यक्षता संयोजिका रजनी हेमंत जैन ने की। इस अवसर पर भारतीय जैन संगठना जिला सचिव डॉक्टर दीपक शेंडेकर, श्री दिगंबर जैन परवार मंदिर ट्रस्ट के अध्यक्ष दिनेश जैन, मंत्री शीतल जैन, शहर भाजपा महामंत्री गुड्डू त्रिवेदी, मध्य Nagpur महिला आघाड़ी की अध्यक्षा रेखा निमजे, वार्डाध्यक्ष बाहुबली पलसापुरे, शिल्पा छाड़ी, वर्षा पेगड़े, संगीता तड़ैया, दिलीप गायकवाड़, विनय जैन, विशाल जैन, शैलेंद्र जैन, सुमत लल्ला, संतोष देवड़िया आदि मान्यवर उपस्थित थे। कार्यक्रम का संचालन दीपा जैन ने किया।
शिविर 31 जनवरी को सुबह 10 बजे से दोपहर 4 बजे तक शुरू होगा। शिविर में PAN card, Ayushman card, e Shram card, Aadhaar smart card, राजपत्र, यूनिवर्सल कार्ड, कोविड 19 बीमारी से मृत हुए व्यक्तियों के परिवारों को पचास हजार रुपये प्रदान करने के लिए ऑनलाइन फॉर्म आदि सुविधाएं उपलब्ध है। आम नागरिक अधिक से अधिक संख्या में आकर इस शिविर का लाभ ले, ऐसा आह्वान शिविर की संयोजिका रजनी हेमंत जैन ने किया है। Nagvidarbha chamber of commerce Vidarbha के तेरह लाख व्यापारियों की अग्रणी व शीर्ष संस्था है। चेंबर सामान्य नागरिकों और व्यापारियों की समस्याओं एवं परेशानियों को हल कराने के लिए सरकारी विभागों एवं व्यापारियों के बीच एक सेतु की तरह काम करता है। चेंबर ने राज्य सरकार द्वारा शराब बिक्री को जीवनावश्यक वस्तुओं की तरह किराना दुकानों और सुपरमार्केट में बिक्री की अनुमति के निर्णय का कड़ा विरोध दर्शाते हुए मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे, उप मुख्यमंत्री अजित पवार और अन्य मंत्रियों को इस निर्णय को तत्काल वापस लेने हेतु ज्ञापन भेजा है। चेंबर के अध्यक्ष अश्विन प्रकाश मेहाडिया ने कहा कि जीवनावश्यक वस्तुओं की बिक्री और मादक वस्तुओं की बिक्री के नियम हर हाल में अलग होने चाहिए। हमारे राज्य में किराना दुकानें बाजारों से लेकर गली मोहल्लों तक है। राज्य सरकार द्वारा बनाए गए यह नए नियमों के तहत वाइन खुले तौर पर मिलने लगेगी तो उसका लोगों के पारिवारिक जीवन पर बहुत बड़ा असर होगा। किराना दुकानों में आने वाले ग्राहकों में महिलाओं, बच्चों से लेकर बुजुर्ग ग्राहकों का भी समावेश है। यदि सरकार द्वारा बनाए गए नियमों के तहत वाइन गली मोहल्लों की किराना दुकानों पर उपलब्ध होने लगी तो कोई भी बिना हिचकिचाहट खरीद सकेगा। इससे आपराधिक मामलों में बढ़ोतरी की संभावना भी हो सकती है। मनुष्य के मस्तिष्क से उपजी कल्पना से किया गया आविष्कार बौद्धिक संपदा है। बौद्धिक संपदा का प्रबंधन करना आज के समय की आवश्यकता है। यह विचार राजीव गांधी राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा प्रबंधन संस्थान Nagpur के उपनियंत्रक डॉक्टर पंकज बोरकर ने व्यक्त किए। वे महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय के आंतरिक गुणवत्ता आश्वासन प्रकोष्ठ के बौद्धिक संपदा अधिकार प्रकोष्ठ एवं राजीव गांधी राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा प्रबंधन संस्थान Nagpur के संयुक्त तत्वावधान में बौद्धिक संपदा अधिकार पर आयोजित ऑनलाइन कार्यशाला में संबोधित कर रहे थे। कार्यक्रम की अध्यक्षता विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर रजनीश कुमार शुक्ल ने की। कार्यशाला का आयोजन 27 जनवरी को किया गया। डॉक्टर बोरकर ने बौद्धिक संपदा की पृष्ठभूमि और उसकी विस्तार से व्याख्या करते हुए कहा कि भारत सरकार के वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय के अंतर्गत राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा जागरूकता मिशन की स्थापना की गई है। इसके तहत व्यक्ति अपनी कल्पनाओं और सृजन का पेटेंट कर सकता है। आजकल इस क्षेत्र में रोजगार की असीम संभावना पैदा हुई है और इस क्षेत्र में विज्ञान विषय के स्नातकों की मांग काफ़ी संख्या में बढ़ गई है। उन्होंने कहा कि पेटेंट से संबंधित कार्यालय से हम अपने आविष्कार का पेटेंट करवा सकते हैं।
फरीदिया उर्दू उच्च प्राथमिक शाला में तिहत्तरवें गणतंत्र दिवस के अवसर पर ध्वजारोहण कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस अवसर पर प्रभाग आठ मोमिनपुरा के नगर सेवक जुल्फिकार अहमद भुट्टो द्वारा ध्वजारोहण किया गया। बच्चों द्वारा सांस्कृतिक कार्यक्रम प्रस्तुत किया गया। कार्यक्रम में मुख्य रूप से सचिव आरिफ अहमद, मुख्याध्यापिका उम्मे हबीबा, मोहम्मद कौसर अंसारी, हाजी सोनू, सारिक जमाल, अम्मार अहमद, निसार अहमद, अतीक अहमद तथा स्कूल के सभी शिक्षकगण प्रमुख रूप से उपस्थित थे। आईसीएआई की स्थानीय शाखा द्वारा डेरिवेटिव्स पाठशाला का आयोजन किया गया। वेबिनार में छात्रों और सदस्यों को डेरिवेटिव मार्केट्स के बारे में जानकारी दी गई और वित्तीय बाजारों के बारे में उनके ज्ञान को समृद्ध करने का प्रयास किया गया। Nagpur शाखा के पूर्व अध्यक्ष सीए स्वप्निल घाटे सत्र के मुख्य अतिथि थे। उद्घाटन भाषण में उन्होंने वित्तीय दुनिया में नवीनतम घटनाओं और विकास के साथ अद्यतन रहने की आवश्यकता पर जोर दिया। उन्होंने कहा कि डेरिवेटिव ऐसे उपकरण है जिनमें हमें न केवल यह समझने की आवश्यकता है कि उनका उपयोग कैसे करें, बल्कि यह भी समझे कि इस तरह के जटिल उपकरण को संभालते समय क्या करें और क्या ना करें। उन्होंने वित्तीय साक्षरता की अवधारणा को विस्तृत रूप से समझाया और कहा कि यह अब समय की ज़रूरत बन गई है। Nagpur शाखा के वर्तमान अध्यक्ष सीए साकेत बगड़िया ने मुख्य अतिथि सीए स्वप्निल घाटे, पूर्व अध्यक्ष और विशेषज्ञ वक्ता सीए जितेंद्र सगलानी और अजय बारिक का स्वागत किया। उन्होंने एक सूचनात्मक और दिलचस्प विषय पर वेबिनार आयोजित करने के लिए सीए छात्रों की टीम के प्रयासों की सराहना की। उन्होंने वेबिनार के महत्वपूर्ण बिंदुओं को छात्रों के साथ साझा किया। Nagpur के समस्त जैन समाज की प्रतिनिधि संस्था जैन सेवा मंडल के तत्वावधान महावीर उद्यान मेयो अस्पताल Nagpur परिसर में तिहत्तरवें गणतंत्र दिवस के उपलक्ष्य में ध्वजारोहण कार्यक्रम एवं फलों का वितरण हर्षोल्लास के साथ सुबह साढ़े दस बजे संपन्न हुआ। कार्यक्रम की शुरुआत मंगलाचरण दीपा जैन, रिम्मी जैन ने की। इस अवसर पर मंडल के अध्यक्ष दिलीप गांधी ने कार्यक्रम की अध्यक्षता ग्रहण की। प्रमुख समाजसेवी अमरचंद जयचंद सिंघवी के हस्ते ध्वजारोहण हुआ। सत्कार मूर्ति अतुल कोटेचा, अध्यक्ष वाणिज्य उद्योग व्यापार सेल महाराष्ट्र प्रदेश प्रमुख अतिथि के रूप में पूर्व अध्यक्ष महेंद्र कटारिया, सुमत लल्ला जैन, राजू सिंघवी, रमन पैगवार, महेश श्रीवास, दिलीप चांदपुरकर आदि प्रमुख अतिथि थे। सभी अतिथियों का सत्कार शाल पुष्पगुच्छ एवं धर्म दुपट्टे से किया गया। फल वितरण में कार्यकारिणी सदस्यगण मुकेश सिंहावत, कमल धारीवाल, डॉक्टर चंद्रनाथ भागवतकर, मनीष छल्लानी, मनोज जैन, नाना थेर, गिरीश विटालकर, संतोष खड़से, महिला अध्यक्षा रजनी जैन आदि का योगदान रहा। मंच संचालन दीपक शेंडेकर ने किया। मनोज जैन ने मान्यवरों का आभार माना। ध्वजारोहण के पश्चात सभी ने मिलकर मेयो अस्पताल में मरीजों को फल वितरण किया एवं दोपहर तीन बजे छोटा ताजबाग परिसर में गरीब एवं जरूरतमंद बच्चों में फल बांटे गए।
हजरत सरकार ताजुद्दीन औलिया का जन्मदिन सज्जादा नशीन हाउस में बाबाजान के परपोत्र हजरत यूसुफ इकबाल ताजी बाबा की उपस्थिति में केक काटकर और ज़रूरतमंदों में भोजन कंबल बांटकर मनाया गया। इस अवसर पर सैयद जरबीर ताजी, सैयद तालेफ ताजी, हज्जन रुबीना ताजी आदि मान्यवर उपस्थित थे। हाल ही में भगवागर चौक मोमिनपुरा गेट में हजरत बाबा सैयद मोहम्मद ताजुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह का जन्मदिन मनाया गया। श्रद्धालुओं ने देश में अमन शांति के लिए दुआ मांगी और प्रसाद बांटा। इस अवसर पर पूर्व नगर सेवक मोहम्मद सिराज मामा, मोहम्मद एजाज चिश्ती, जुल्फिकार अहमद शानू, उपाध्यक्ष AIMIM Nagpur, Mohammad Haroon, Mohammad Salim, Jameel भाई, आसिफ भाई, राशिद पहलवान, मोहम्मद गौस, अयूब खान, बिलाल खान आदि उपस्थित थे। दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे NAGPUR द्वारा मनिंदर उप्पल मंडल रेल प्रबंधक के नेतृत्व तथा विकास कुमार कश्यप वरिष्ठ मंडल वाणिज्य प्रबंधक के मार्गदर्शन में इतवारी रेलवे स्टेशन पर दिव्यांगजन, अन्य मरीज, बुजुर्ग अथवा चलने में असमर्थ यात्रियों के लिए अब से बैटरी ऑपरेटेड कार व बैटरी ऑपरेटेड रिक्शा की व्यवस्था की गई है। इतवारी रेलवे स्टेशन में अब बैटरी चलित कार या बैटरी चलित रिक्शा के लिए परेशान नहीं होना पड़ेगा। जरूरतमंद यात्री स्टेशन पहुंचने के पहले ही इनकी व्यवस्था निर्धारित हेल्पलाइन पर कॉल करके सुनिश्चित कर सकेंगे। अन्य स्टेशनों की तरह इतवारी स्टेशन पर भी यात्रियों को इस सुविधा का लाभ प्राप्त हो सके, इसके लिए दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे NAGPUR द्वारा यह सुविधा 27 जनवरी से उपलब्ध कराई गई है। इस सुविधा के लिए निर्धारित किराया पचास रुपये प्रति व्यक्ति तय की गई है। आज 15 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के सभी नागरिकों का कोविशील्ड का टीकाकरण NAGPUR महानगर पालिका के साथ साथ सरकारी केंद्रों पर होगा। टीकाकरण का समय शाम के 5 बजे तक होगा। टीकाकरण के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों पद्धतियों से पंजीकरण किया जा सकता है। इसी तरह ड्राइव इन वैक्सीनेशन केंद्रों पर भी 15 वर्ष और 45 वर्ष से अधिक आयु के सभी नागरिकों को कोविशील्ड के जरिए टीकाकरण किया जाएगा। यह जानकारी चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर ने दी। इसी तरह 15 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के नागरिकों के लिए कोवैक्सीन का पहला और दूसरा dose medical college doctor Baba Saheb Ambedkar अस्पताल कामठी रोड व स्वर्गीय प्रभाकर दटके मनपा महालरोग निदान केंद्र, एम्स आइसोलेशन अस्पताल इमामबाड़ा, इंदिरा गांधी अस्पताल गांधीनगर, मनपा स्त्री अस्पताल पांचपावली और प्रगति हॉल दिघोरी में उपलब्ध है।
तो nagpur HULCHAL में आज इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews। नमस्कार।